तो दोस्तो आज हम जानेंगे कि चर्चालाल एप में आपको अकाउंट कैसे क्रियेट करना है और लॉगिन कैसे करना है नीचे साइन अप पे क्लिक करते ही आपको ऐसा पेज खुल जाएगा और यहाँ पे आपको अपने इमेल आईडी को एंटर करना है फिलाल मैं एक फेक इमेल आईडी यूज़ कर रहा हूं आपको सिर्फ दिखाने के लिए और आपको नीचे फिल पासवर्ड सेट करना है जो भी आपका ना चाहे और कंफर्म पासवर्ड पे वही सेम पासवर्ड को एंटर करके आपको साइन अप पे क्लिक करना है sign up पे click करके 3-4 second hold कीजेगा क्योंकि वो आपका data save करेगा उसके बाद direct आपके सामने ये page खुल जाएगा यानि आप login हो चुके हो लेकिन अभी आपका काम पुरा नहीं हुआ है आपको उपर add का option दिख रहा है लेकिन अभी आप groups पे click करेंगे तो groups पे आपको कोई भी group नहीं दिखेगा क्योंकि आपको group में add होने के लिए मेरी permission लेना पड़ेगा और उसके लिए आपको वापस profile पे आके ये QR code आप देख सकते हैं ये QR code को आपको scan करना है और इस पे 49 रुपीज का payment करके नीचे दिये गए नंबर पे यानि 966-455-4788 इस नंबर पे आपको screenshot भेजना है payment का और payment के screenshot के साथ आपको आपका username भी बताना है फिर आप वो username को approve करके add करेंगे फिर कभी आपका logout हो जाता है थैंक यू